स्वागत है दोस्तों आप सभी का चैनल टेकनिकल इंटलेक्शन में आज मैं आपको फास्ट स्कैनर एप के बारे में एक और फीचर बताने वाली हूँ जी हाँ इससे पहले हमने देखा था कि हम किस तरीके से फास्ट स्कैनर एप में PDF क्रियेट कर सकते हैं अब हम ये देखते हैं कि अगर आपके पास और एक PDF फाइल बनी हुई है और आप चाहते हैं कि उसमें कुछ और पीजिस एड़ करें तो वो काम आप कैसे कर पाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आपको क्या करना है फास्ट स्कैनर एप ओपन करना है एप ओपन होने के बाद आपका जो भी PDF होगा वो आपके सामने लिस्ट फॉर्म में शो करेगा अगर वो किसी फोल्डर के अंदर है तो वो भी आपको यहाँ पर शो करेगा तो चलिए हम क्या करते हैं एक PDF फाइल ले ले लेते हैं और उसमें पेजस एड करते हैं तो जैसे कि मैंने इसे खोल लिया तो देखिएगा इसमें फिलहाल अभी टोटल चार पेजस हैं अब आप चाहते हैं कि एक और पेज इसमें एड होना चाहिए तो इसके लिए आप क्या करेंगे आप यह जो त्री डॉट दिख रहा है न जिसे हम option कहते हैं इस पर आप जाएंगे जैसे ही आप यहाँ पर आज जाते हैं सबसे first में देखिए आपके पास option है import from gallery आप जाएंगे import from gallery में और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो gallery है वो open हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है किसी एक particular image को select करना है मान लीजिए आप किसी एक page को add करना चाते है मान लीजिए मैंने कि इसे select कर दिया तो यहाँ पर मुझे simply एक बड़ tap करना था मैंने कर दिया अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके पास option है add का यह आपको top पर दीख रहा है ना add का means मुझे एक page add करना था इसलिए मैंने किसी एक image पर touch क हूँ तो अब select करने के बाद मुझे add करना है यह देखिए फिर से वही format आ गया यह selected area पूछ रहा है तो सब okay है तो मैं इसे continue करती हूँ मैं इस मैं इस right button पर touch करूँगी उसके बाद यह फिर मुझे color का option पूछ रहा है तो यह भी okay है मुझे यह photo में ही चाहिए है ना photo में तो मैंने से select किया मैं अब okay कर रही हूँ और आप देखिए कि आपका जो fifth page है वो कितने easy तरीके से इसमें add हो गया यानि कि क्या हुआ हमने अभ उसमें और भी pages होने चाहिए हमने simply क्या किया उस PDF को open किया और एक page उसमें इतनी easy तरीके से add कर लिया उमीद करती हूँ यह जो information है यह आपके लिए काफी helpful होगा thank you